नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, तेल का संबंध शनि ग्रह से माना जाता है और तेल का हमारे जीवन में अहम योगदान है। तेल के हमारे जीवन में अनेकों फायदे भी हैं, साथ ही तेल से कई नुकसान भी हो जाते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तेल से किए जाने वाले टोटके और उनके प्रयोग के बारे में। तो अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ में अगर आप धन अत्यधिक मात्रा में अर्जित करना चाहते हैं, अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करवाना चाहते हैं, तो एक बार माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए जय माता दी, जय मां लक्ष्मी कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख दें। साथ ही बजरंग बली का नाम भी एक बार अवश्य लिखें। दोस्तों, अक्सर हमारी जिंदगी में हमारे कार्यों के बिगड़ने का कारण शनि ग्रह की कुदृष्टि होती है। इसीलिए आप एक कटोरे में तेल को भरकर उसमें अपने प्रतिबिंब को यानी कि अपनी छाया को अवश्य देखें। एक बार उसमें अपने चेहरे को देखें और साथ ही उसे किसी भी शनि मंदिर में चढ़ा दें। ऐसा करने के लिए उपयुक्त दिन शनिवार माना जाता है, लेकिन आप इस उपाय को किसी भी दिन कर सकते हैं, क्योंकि प्रतिदिन जब भी शनि शनि देव का कष्ट चल रहा होता है तो प्रतिदिन ही आपको कष्ट होता है। इसीलिए आप उनसे अपनी समस्याओं के निवारण के लिए किसी भी दिन निवेदन कर सकते हैं। इसीलिए आप इस उपाय को किसी भी दिन करें, आपको तुरंत लाभ होने लगेगा। इसके अलावा दोस्तों, तिल का तेल भी बहुत ही कारगर होता है, बहुत ही चमत्कारी गुणों वाला होता है। इकतालीस दिनों तक लगातार तिल के तेल का दीपक अगर आप पीपल के पेड़ के नीचे जलाते हैं तो इस उपाय को करने से आपकी असाध्य रोगों से लाभ तो मिलता ही है। साथ ही अगर आपके मन में कोई भी मनोकामना है तो दीपक जलाते समय हाथ जोड़कर आंखें बंद करके आप उस मनोकामना को अवश्य कहें। अगर आप धन प्राप्ति की मनोकामना करना चाहते हैं तो भगवान विष्णु को याद करते हुए, क्योंकि पीपल में भगवान विष्णु का भी वास होता है और आपके पितरों का भी वास होता है, इसीलिए आपको भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए दीपक को जलाकर आंखें बंद करके भगवान विष्णु से आपको अत्यधिक धन प्राप्ति करने की, यानी अपनी धन संबंधी कोई भी मनोकामना की पूर्ति के लिए भगवान विष्णु से प्रार्थना करनी है। वहीं जो लोग सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें भी सिद्धि प्राप्ति के लिए यह उपाय अवश्य करना चाहिए। इससे सिद्धि प्राप्ति में बहुत ही जल्द उन्हें लाभ मिलता है। दोस्तों, थोड़े से सिंदूर में चमेली का तेल मिलाकर हनुमान जी को अर्पण करने से सभी प्रकार के विधानों से बजरंग बली की कृपा से मुक्ति मिल जाती है। बजरंग बली तो इतने उदार देव हैं कि आपके थोड़ी सी ही मात्र चमेली का तेल व सिंदूर अर्पण करने मात्र से आपकी सभी मनोकामनाओं को पूजा पूरा कर देते हैं। चमेली के तेल में थोड़ा सा सिंदूर मिलाकर बजरंग बली को अर्पित करने या फिर उनके ऊपर लेप कर दें। उसके बाद वहां पर एक सुगंधित धूप भी अवश्य जलाएं और उनकी पूजा करें। वहीं बैठकर एक बार हनुमान चालीसा का भी पाठ करें और अंत में एक फूल उन्हें अर्पित कर दें। हो सके तो एक माला ही अर्पित करें, अन्यथा एक फूल भी आप अर्पित कर देंगे तो हनुमान जी को चमेली के तेल का दीप बिल्कुल भी नहीं जलाना चाहिए, बल्कि चमेली का तेल हनुमान जी के शरीर पर लगाना चाहिए, तो हनुमान जी आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर देंगे। अगर आप पूर्ण विधि विधान से हनुमान जी की पूजना पूजा अर्चना करते हैं तो आपकी पूजा का फल आपको अवश्य मिलता है और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, सवा किलो आलू और सवा किलो बैंगन लेकर अपनी सब्जी सरसों के तेल में बनाएं और साथ ही सवा किलो आटे में पूड़ी भी सरसों के तेल में बनाएं और इस भोजन को दिव्यांगों और जरूरतमंद लोगों को खिला दें। इस उपाय को आप लगातार पाँच दिन तक करेंगे या पाँच हफ्ते तक करेंगे तो आपकी सभी शारीरिक समस्याएं तो दूर हो ही जाएंगी। वह इस उपाय को करते समय जो भी आपने मनोकामना कही होगी वह मनोकामना भी शीघ्र पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपके दुर्भाग्य ने आपको चारों ओर से घेर लिया है तो सरसों के तेल में गेहूं के आटे व पुराने गुड़ से सात पुए बनाएं और सात मदार के फूल, सिंदूर, आटे का दीपक व सरसों के तेल वाला आटे का दीपक किसी प्लेट में, कागज आदि की प्लेट में रख करके किसी चौराहे पर या फिर किसी सुनसान जगह पर रख करके हाथ जोड़ करके बोलें। इस उपाय में आपको आंखें बंद नहीं करनी है, केवल हाथ जोड़ने हैं। बोलना है उस पत्तल को देखते हुए, यानी उस सामान को देखते हुए आपको बोलना है, हे मेरे दुर्भाग्य, मैं तुझे यहीं छोड़कर जा रहा हूं, कृपया करके अब मेरा पीछा कभी मत करना। और सामान वहां रखकर पीछे मुड़कर ना देखें और अपने घर वापस आ जाएं। ऐसा उपाय करने से आपका दुर्भाग्य सदैव के लिए आपका पीछा छोड़ देता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी, हर हर महादेव, जय बजरंगबली।